Press the bell icon on the YouTube app and never miss an
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही दमदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान के मशहूर यूट्यूबर Sohaib Chaudhary को, जो कि इंटरव्यू लेंगे भारत की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील Nazia Ilahi Khan जी का, जो कि अपने दमदार और बेबाक अंदाज के लिए जानी जाती हैं। और ये दोनों चर्चा करेंगे Lawrence Bishnoi पे। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ नया जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए इंपॉर्टेंट और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
खान की गाड़ी से रोड पर सोने वाले गरीब मजबूर तो कुचले गए थे, मारे गए थे। सलमान खान ने तो मारा था अपनी महंगी, अपनी बहुत महंगी गाड़ी से गरीबों के कलेजे को कुचला था, और क्योंकि वो हिंदू थे इसलिए गाड़ी और तेज चलाई गई थी। सलमान खान तो लौंडियाबाज है, सलमान खान तो छोकरीबाज है। सलमान खान ने तो काले हिरन बिश्नोई समाज के भगवान को काट करके दारू और शराब के साथ चखने में खाया था। इसमें तो कोई, कोई इफ और बट है ही नहीं है।
नाज़िया जी, एक खबर ये भी सामने आ रही है, मतलब जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है उसके ऊपर हम कोशिश करते हैं कि भाई नई से नई जो खबर है उसके ऊपर बात की जाए। खबर ये भी आ रही है कि एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके प्रेसिडेंट की तरफ से बाकायदा तौर पे ये, अ, अनाउंसमेंट की गई है कि जो भी इनकाउंटर करेगा, जाहिर बात है पुलिस की हिरासत में है Lawrence Bishnoi, तो जो इनकाउंटर करेगा उसे एक करोड़ ग्यारह लाख ग्यारह हजार ग्यारह सौ ग्यारह रुपए इनाम के तौर पे दिए जाएंगे। इसके ऊपर क्या कहना चाहेंगी आप? करनी सेना के नाम से ये तंजीम है, ऑर्गेनाइजेशन है।
आप क्षत्रिय करनी सेना के बारे में बात कर रहे हैं जिसका चीफ है राज शेखावत। इसने कहा है एक करोड़ ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ एक रुपया दिया जाएगा जो पुलिस भी Lawrence Bishnoi का एनकाउंटर करेगा।
जी।
अब आप मुझे एक बात बताएं कि एक व्यक्ति 2015 से जेल के अंदर है और चुपचाप खामोशी से वो अपनी सजा खट रहा है।
ठीक है।
Lawrence Bishnoi के लिए जेलर ने स्टेटमेंट दिया है कि वो बहुत शांति से अंदर रहता है, किसी से बातचीत नहीं करता है, किसी को छेड़छाड़ नहीं करता है और पूरे प्रोटेक्शन के साथ पुलिस को बिल्कुल कोऑपरेट करते हुए वो जब उसको कोर्ट बुलाता है वो जाता है और वो आता है। अंदर में जेल की कस्टडी के अंदर में, जुडिशियल कस्टडी में वो किसी के ऊपर ऊंची आवाज से बात भी नहीं करता है। अब आप मुझे बताइए कि जिस पुलिस को ये उकसाया जा रहा है और जो क्षत्रिय करनी सेना के चीफ राज शेखावत उकसा रहे हैं, क्या ये गैंगस्टर का काम नहीं है? क्या ये गुंडाइज्म का काम नहीं है? क्या ये जिहादी और आतंकी का काम नहीं है?
हाँ।
ये भी तो है। अब बात आती है कि ये वही करनी सेना के चीफ हैं जो 2024 में भारतीय जनता पार्टी ऑफिस के बाहर में बैठ गए थे और कह रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी को वोट मत दो।
क्यों? भारतीय जनता पार्टी ने उसके पिछाड़ में उंगली काट, चोटी काटी है क्या? भारतीय जनता पार्टी को वोट ना दो, ये All India Muslim Personal Law Board बोलता है। भारतीय जनता पार्टी को वोट मत दो, ये जमायतुल उलमाए हिंद बोलता है, ये असदुद्दीन ओवैसी बोलता है, ये पाकिस्तान बोलता है, ये हाफिज सईद बोलता है, ये दाऊद इब्राहिम बोलता है, ये शहबाज शरीफ बोलता है, ये जैश मोहम्मद बोलता है। और फिर साथ में क्षत्रिय करनी सेना के चीफ राज शेखावत भी सेम पाकिस्तानी जुबान बोलते हैं, जैश मोहम्मद और लश्कर तैयबा वाला जुबान बोलते हैं। क्या बात है, इसमें तो इन्वेस्टिगेशन करने की जरूरत है। अब बात आती है कि ये सारे लोग, ये सारे लोग आदरणीय प्रधानमंत्री की योजना का लाभ उठाते हैं, इंक्लूडिंग मुसलमान। आदरणीय प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना निकालते हैं, इनके बहू बेटियां उठाती हैं। आदरणीय प्रधानमंत्री बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना निकालते हैं, इनकी बहू बेटियां लाभ उठाती हैं। तो हर चीज का लाभ उठाते हुए भी आदरणीय प्रधानमंत्री को भी कोसना है, सनातन धर्म को भी कोसना है, देवी देवताओं को भी मलाइन करना है, बहू बेटियों का रेप होगा किसी भी धर्म की तो उसमें भी बलात्कारी का समर्थन करना है, अफजल गुरु आएगा पार्लियामेंट पर अटैक करेगा तो अफजल गुरु का समर्थन करना है, अजमल कसब आएगा और, और लाखों हिंदुओं को मार देगा तो अजमल कसब का समर्थन करना है, नासिर खान रेप करेगा क्रिश्चियन का, एक एनआरआई का, तो नासिर खान का समर्थन करना है, मोहम्मद रिजवान इमाम रेप करेगा तो, तो विक्टिम का समर्थन नहीं करके बलात्कारी इमाम रिजवान का समर्थन करना है, पाकिस्तान से गजवाए हिंद होगा तो देवबंद भी बोलेगा गजवाए हिंद भारत में बैठ करके। बात क्या है, बात क्या है? ये भारत है, ये संवैधानिक देश है। और 42 घंटे में क्षत्रिय करनी सेना के चीफ राज शेखावत को अरेस्ट करना चाहिए, अरेस्ट करना चाहिए इमीडिएट। ये तो सबसे बड़ा जिहादी मेरे को लग रहा है।
ठीक हो गया। यहाँ पे अगर कोई भी गूगल सर्च करके देखेगा, सिर्फ Lawrence Bishnoi लिखेगा, तो इस टाइम इंडिया के साथ साथ कनाडा, कनाडा के साथ साथ अमेरिका और अमेरिका के पाकिस्तान के साथ, मतलब दुनिया के इस टाइम कोई बड़ा खबर अखबार नहीं, कोई न्यूज़पेपर नहीं जिसमें Lawrence Bishnoi के ऊपर बात नहीं की जा रही। कुछ लोग ये कह रहे हैं जी लॉरेंस ए, हमारा खून खोल रहा है, Lawrence Bishnoi कजन क्लेम के सलमान खान ने ऑफर की, जो कि Nazia khan ने इसके ऊपर बात भी की। इसके अलावा और भी बहुत से लोग ये बात कर रहे हैं कि भाई हमें Lawrence Bishnoi के हक में बात करनी है, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि Lawrence Bishnoi के अगेंस्ट बात करनी है। नाजिया जी, मैं कहना चाहूंगा कि आप क्या समझ रही हैं, ये केस किस साइड पे जाता नजर आ रहा है कि अचानक से, मतलब ये दो हफ्ते बाबा सिद्दीकी और उसके बाद फिर दो हफ्ते में इतनी हाइप के कनाडा, अमेरिका, हर जगह पे Lawrence Bishnoi, Lawrence Bishnoi, Lawrence Bishnoi.
मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है कि जस्टिन ट्रूडो की क्यों फट रही है और वो Lawrence Bishnoi के नाम का तस्बीह दाना क्यों गिन रहा है, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है। और देखिए ना, अभी 28 घंटे पहले जसमीत सिंह ने फिर से कनाडा में पार्लियामेंट में खड़े होकर के बोला है, कंजर्वेटिव पार्टी मेंबर जो है हंसा है और हंस करके कह रहा है कि भारत ने बिश्नो, Lawrence Bishnoi को खड़ा किया है हाँ खालिस्तानियों को खत्म करने के लिए। भैया पहले जो खालिस्तानी हैं उनको समझो, ये जो खालिस्तानी मूवमेंट कर रहे हैं, ये जो जसमीत है, जसमीत सिंह है, जसमीत जो है, ये ये कहाँ का सिटीजन है? ये कनाडा का सिटीजन है। निज्जर कहाँ का सिटीजन था? कनाडा का सिटीजन था। पन्नू कहाँ का सिटीजन था? यूएस का, अमेरिका का सिटीजन था। तो भैया आप कनाडा और अमेरिका के सिटीजन होकर के आप भारत में खालिस्तान बनाओगे। और Lawrence Bishnoi ने साफ लफ्जों में कहा है, दो इंच लेकर दिखाओ पैंट में मुतवा देंगे, दो इंच लेकर काट के दिखाओ, तोड़ के दिखाओ, छट्टी का दूध याद दिला देंगे। दो इंच पंजाब का सिर्फ खड़े होकर के दिखाओ, दोनों पैर,
लेकिन
बाप का नाम बुला देंगे, Lawrence Bishnoi ने कहा है। अब बात आती है कि ये Lawrence Bishnoi ने कहा है वो जेल में है। मैं भारत की पुत्री हूँ, अगर मेरे सामने भी जसमीत आकर के ये बात कहेगा तो मैं भी उसको यही कहूंगी कि एक बार नेहरू ने अपने सत्ता के लालच में और भारत का प्राइम मिनिस्टर बनने की लालच में नेहरू ने तो एक इस्लामिक देश बना दिया, लेकिन अब दोबारा हम इस भारत को टूटने नहीं देंगे, किसी भी हालत में टूटने नहीं देंगे।
ठीक है,
हमारे प्राण जाए तो जाए, हमारी जान जाए तो जाए, हमारे हमारे परिवार के साथ कुछ हो तो हो, लेकिन हम इस भारत को अखंड करने की कोशिश में लगे हैं। हम इस भारत के टूटे हुए अंग को जोड़ने की कोशिश में लगे हुए हैं। हम टूटने कभी नहीं दे सकते हैं, किसी भी हाल में नहीं दे सकते। और एक बात मैं और आपको बोल दे रही हूँ, और पूरी जिम्मेदारी से बोल रही हूँ, पूरी जिम्मेदारी से मैं कह रही हूं कि नथुराम गोडसे जो था ना, वो मर्डरर था जिसने गांधी पर गोली चलाई थी, मैं कह रही हूं।
जी
लेकिन भारत और पाकिस्तान के मुसलमान कहें कि हाफिज सईद जिहादी आतंकी है, भारत और पाकिस्तान के मुसलमान कहें कि असदुद्दीन ओवैसी रजाकार का आखिरी सिपह सालार है, भारत और पाकिस्तान के मुसलमान कहें कि नेहरू ने ही इस्लाम के नाम पर मुसलमानों को घूस दे करके इस्लामिक देश बनाया और खुद भारत का प्रधानमंत्री बना। और मैं खुद जिम्मेदारी से कह रही हूं कि गांधी मर तो गया लेकिन भारत बच गया, गांधी मर तो गया लेकिन भारत बच गया, क्योंकि पता नहीं नेहरू अपने परिवार को और किस किस पद पर बैठाने के लिए भारत के और कितने इस्लामिक टुकड़े करता, इसका कोई अंदाजा और अंदेशा नहीं था। लेकिन गांधी मरा लेकिन भारत बचा। और मैं एक बात और जिम्मेदारी से कह रही हूं आपको कि हमारे भारत की नोट की करेंसी पर ना गांधी नहीं होना चाहिए था, सरदार पटेल जी होने चाहिए थे।
जी ठीक है।
क्योंकि 12 वोटों से सरदार पटेल जी जीते थे और गांधी की वजह से, गांधी की वजह से नेहरू जो है वो वजीर आजम बना यहाँ का। उसको तो मैं प्रधानमंत्री भी नहीं बोलूंगी, उसको तो मैं वजीर आजम बोलूंगी। शेरवानी जिन्ना जैसा, सिगार जिन्ना जैसा, शक्ल जिन्ना जैसा, टोपी जिन्ना जैसा, अलीगढ़ पैजामा जिन्ना जैसा, गुलाब शेरवानी में जिन्ना जैसा, जुबान जिन्ना जैसा। तो काहे बोलूं मैं पंडित जवाहरलाल नेहरू? मैं क्यों बोलूं पंडित जवाहरलाल नेहरू?
ठीक है।
दोस्तों, आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाजिया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा, जहां पे Nazia khan जी ने बात की Lawrence Bishnoi की और आपने देखा कैसे करनी सेना ही Lawrence Bishnoi के खिलाफ हो गई है और उसके नाम की सुपारी दे रही है। यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है हमारे हिंदू समाज की कि आपस में हिंदू ही हिंदू से लड़ रहा है, ये नहीं कि आपस में मिलकर एकजुट होकर साथ में ताकतवर हो और दुश्मन को हराएं, पर आपस में एक दूसरे को मारने को लगे हैं। तो इसके बारे में आपके क्या विचार है, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपने से लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।